Hello friends, Monu tutorial academy में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं cytomegalovirus, ठीक है। तो इसका शॉर्ट फॉर्म है फ्रेंड्स C M V. तो C M V के बारे में आज हम डिस्कस करेंगे। सो, पता है फ्रेंड्स आपको, जो cytomegalovirus है बेसिकली बहुत ही कॉमन है, ठीक है। तो ये जो इसका एक जो टाइप है वो आपका है जो हर्पस सिम्प्लेक्स वायरस है, ये उसका एक टाइप है, ठीक है। ये उससे वो कॉज करता है, जो C M V होता है बेसिकली कॉज करता है type of herpes virus. So so, आज हम इस वीडियो में C M V discuss करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि जो हमारा cytomegalovirus है उसका स्ट्रक्चर क्या है फ्रेंड्स। तो जब आप वायरस का स्ट्रक्चर बनाते हैं तो कुछ इस तरीके का स्ट्रक्चर होता है वायरस का। तो यहाँ पर जो सबसे आउटर देख रहे हैं, ठीक है, ये होता है हमारा ग्लाइकोप्रोटीन्स होते हैं प्रेजेंट, ठीक है। ग्लाइकोप्रोटीन्स टू टाइप्स के ऊपर प्रेजेंट होते हैं, एक तो फर्स्ट होता है और एक थर्ड होता है। तो ये दो ग्लाइकोप्रोटीन्स जो हैं वो ऊपर प्रेजेंट होती हैं बिल्कुल। फिर जब उसके और थोड़ा अंदर आते हैं, जो लेयर होती है, तो आप देखते हैं कि ये जो अंदर मेम्ब्रेन है, ठीक है, ये जो अंदर की जो लेयर है ना, लेयर, ये फर्स्ट लेयर सेकंड लेयर के बीच में जो स्पेस है that is a membrane, okay. And then हमारा आता है शेल। शेल क्या होता है, जो कैप्सिड है, कैप्सिड के जो बाहर का जितना भी एरिया है, ठीक है, मेम्ब्रेन और कैप्सिड के बीच में जितना भी एरिया है, ये हम शेल कहते हैं। एंड ये देख सकते हो वायरल कैप्सिड है, ठीक है, यहाँ पर डी एन ए प्रेजेंट है। तो कैप्सिड के अंदर क्या होता है कि डी एन ए प्रेजेंट होता है। तो ये हमारा जो C M V है ये उसका स्ट्रक्चर है, the structure of the cytomegalovirus. तो इसका स्ट्रक्चर है। तो cytomegalovirus से आप क्या समझते हैं फ्रेंड्स, मतलब आ, जो वायरस है बेसिकली कैसे आ, फैलता है और कहाँ कहाँ ये C M V जो है वो कॉज होता है, किस किस ऑर्गन को इफेक्ट करता है और मतलब इसका क्या ट्रीटमेंट है, ठीक है, वो हम आज इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। एंड इसका प्रिवेंशन क्या है। तो C M V एक ऐसा है जो कि बहुत ही जल्दी, मतलब जैसे कह सकते हैं कि कुछ ऐसे डिजीज़ हैं जो सिम्टम्स बहुत ही लेट प्रोड्यूस करते हैं बॉडी के अंदर, ठीक है। तो C M V एक ऐसा डिजीज़ है, कह सकते हैं कि एक ऐसा वायरस है जो क्या करता है कि बहुत ही जल्दी सिम्टम्स इम्प्रूव कर देता है। सिम्टम्स मतलब जो नॉर्मल बॉडी है, अगर उसमें C M V, किसी को C M V virus है, ठीक है, उसने इन्फेक्शन जो कॉज किया है, तो आपको सिम्टम्स ना बहुत जल्दी नज़र आ जाएंगे, ठीक है। तो आपको पता चल जाएगा कि आपको C M V है, ठीक है। तो बेसिकली क्या होता है, जो C M V है, C M V के जो सेल्स होती हैं ना, जो बेसिकली जहाँ पे वो डिजीज़ कॉज कर रहे हैं या इन्फेक्शन कॉज कर रहे हैं, तो वहाँ पर जो सेल्स प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, जो C M V है, ठीक है, ये जो C M V virus है, ये क्या होता है कि ये बॉडी में ही रहता है। अगर आपकी बॉडी वीक हो जाती है, आपका इम्यून सिस्टम वीक होता है, फिर से ये क्या होते हैं, इंप्रूव कर जाते हैं खुद को, ठीक है, खुद को इम्प्रूव करके दोबारा डिजीज़ कॉज करते हैं, इन्फेक्शन कॉज करते हैं बॉडी के अंदर। तो ये होता है हमारा C M V virus, ठीक है, cytomegalovirus. तो इसके बारे में हम फुल डिटेल पढ़ेंगे फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में, तो वीडियो लास्ट तक देखना।
cytomegalovirus, जिसको हम शॉर्ट फॉर्म में C M V कहते हैं, infection is a disease cause by a type of herpes virus. तो ये क्या जो डिजीज़ कॉज कर रहा है, किसकी वजह से कर रहा है, एक टाइप ऑफ हर्पस वायरस, ठीक है। So a healthy immune system that can easily control the virus, it usually does not cause problem. तो जिनका इम्यून सिस्टम इम्प्रूव है, बहुत ही ज़्यादा एक्टिव है, उसका इम्यून सिस्टम बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, तो वो क्या करता है कि साइटोमेगालोवायरस जो है वो वायरस को ईजिली कंट्रोल कर लेता है। अब हमारी बॉडी का इम्यून सिस्टम ही वायरस को कंट्रोल कर सकता है, ठीक है। तो जो जो भी इसके संग वो हो रहे हैं, जैसे कि जो भी इन्फेक्शन कॉज हो रहा है या डिजीज़ कॉज हो रहा है, वो सिर्फ किस में हो रहा है, जिनका इम्यून सिस्टम बहुत ही ज़्यादा वीक है, वो लड़ नहीं सकता उस वायरस से, तो वो जो वायरस है वो उसमें इन्फेक्शन और डिजीज़ कॉज कर देता है, ठीक है। तो आपको पता होगा फ्रेंड, जो C M V है, C M V आपके किन किन ऑर्गन्स को इफ़ेक्ट करता है। तो ये आपको पता होना चाहिए कि जो C M V virus है वो आपके किस ऑर्गन को इफ़ेक्ट कर रहा है। बेसिकली जो आपके फेफड़े हैं, ठीक है, एंड uh, आपका जो गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल है, गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल के अंदर आपका आता है, ठीक है, जो भी आपका गैस्ट्रो गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल में आपका small intestine, large intestine, stomach वगैरह जितने भी आते हैं, एंड आपका ब्रेन है, स्पाइनल कॉर्ड है, आइज़ हैं, तो इन सारी चीज़ों को ना इफ़ेक्ट करता है, ठीक है। इन्फेक्ट तो ये क्या होता है, जब इन्फेक्शन कॉज होता है तो आपको पता है कि अगर एक ऑर्गन में आपका इन्फेक्शन कॉज हो रहा है तो वो जो सेल्स है, इन्फेक्टेड सेल्स जो हैं, अदर ऑर्गन्स को भी इफ़ेक्ट करती हैं, ठीक है। But it can makes people who have weakened immune system sick. तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि जिनका इम्यून सिस्टम वीक होता है, ठीक है, उन पे जल्दी इफेक्ट करता है। So C M V can cause an eye infection called retinitis and that may lead to blindness. तो जैसा कि मैंने आपको काफ़ी ऑर्गन्स बताए जिसमें इन्फेक्शन कॉज करता है, ठीक है, और डिजीज़ कॉज करता है C M V. तो इसमें एक हमारा आई है, ठीक है, आई ऑर्गन है, उसमें क्या करता है, जब भी C M V उस पर इफेक्टिव होता है, इन्फेक्शन या डिजीज़ कॉज करता है, तो इससे ना ब्लाइंडनेस आ जाती है, मतलब अंधा हो जाता है वो इंसान, okay. So the virus cause also affect your intestine, oesophagus, lungs, brain और नर्व्स। जैसे कि मैंने आपको बताया कि ये सारे ऑर्गन्स जो हैं उनको इफेक्ट करता है C M V. तो C M V एक ऐसा वायरस है, ठीक है, जो आपके एक ऑर्गन को नहीं कई सारे ऑर्गन्स में इन्फेक्शन कॉज कर सकता है, ओके। अब हम बात करते हैं C M V के कॉजेज़ की। तो कॉजेज़ क्या कॉज करता है? Infection with C M V is very common. तो आपको पता है कि जो C M V के जो है इन्फेक्शन कॉज करता है, ये इसके लिए बहुत ही कॉमन है, ठीक है। This the infection is spread by, तो काफ़ी सारे ऐसे इन्फेक्शन हैं जो किसी ना किसी के थ्रू फैलता है। तो आपको पता होगा फ्रेंड्स, आपको ये जानना बहुत ज़रूरी है कि जो C M V होते हैं, साइटोमेगालोवायरस है, बेसिकली जब कुछ ऐसा होता है कि ये आपके जो सलाइवा और आपके यूरिन के थ्रू क्या होता है कि ये आपकी बॉडी से एक्सक्लरेट होता है, ठीक है, आ, मतलब एग्जिस्ट करता है, एग्जिट कर जाता है। तो जब भी ये आपकी सलाइवा या आपके यूरिन के थ्रू या जो ब्रेस्ट मिल्क होता है उसके थ्रू अगर ये बॉडी से एग्जिट कर रहा है, तो जो इसे इनहेल कर रहे हैं, इनहेल इन the sense कि एक होता है कि आपका सेक्सुअल और एसेक्सुअल कॉन्टैक्ट, तो उसमें क्या होता है कि जो बेसिकली अगर कोई बेबी है, ठीक है, बेबी अगर मदर के कॉन्टैक्ट में आता है, सपोज कीजिए कि मदर को C M V है, ठीक है, C M V virus से इन्फेक्टेड है, तो क्या होगा कि जब बेबी मिल्क फीड करेगा, ठीक है, तो उसके थ्रू, मदर के थ्रू बेबी में वो वायरस एंटर कर जाएगा, ठीक है। तो ये एक आ, माध्यम बन गया, एक ज़रिया बन गया है C M V फैलने का। ओके, सो इसके जो कॉजेज़ जो कॉजेज़ हैं इन्फेक्शन फैलने के, जो भी यहाँ पे पॉइंट्स हैं वो मैं आपको बताऊंगी कि क्या क्या पॉइंट्स होते हैं जो C M V क्या है स्प्रेड आउट हो जाता है। सबसे फर्स्ट है हमारा ब्लड ट्रांसफ्यूज़न। सो आप जानते हैं फ्रेंड्स कि जो ब्लड ट्रांसफ्यूज़न है उसमें क्या होता है कि पूरा जैसे डोनेशन हो गया आपका, ब्लड डोनेशन, तो जब आप डोनेट करते हैं तो C M V क्या है आपके ब्लड में भी है, वायरस जो है वो सेल्स में भी है, ब्लड में भी है। तो जब आप ब्लड ट्रांसफ्यूज़न करते हैं तो उसके थ्रू भी जो C M V है वो ट्रांसफ़र हो जाता है। ऑर्गन ट्रांसप्लांट, सपोज कीजिए कि कोई ऑर्गन आपका इन्फेक्टेड है, ठीक है, डिजीज़ कॉज, डिजीज़ उसमें पहले से ही है, इन्वॉल्व है, C M V जो वायरस है उसमें पहले से इन्वॉल्व है, ठीक है, तो उससे क्या होगा कि जो ऑर्गन अदर बॉडी में ट्रांसफ़र हुआ है वो क्या करेगा कि और अदर ऑर्गन्स को भी इन्फेक्ट कर देगा। रेस्पिरेटरी ड्रॉपलेट्स, रेस्पिरेटरी ड्रॉपलेट्स का ये मतलब है कि जैसे कि मैंने आपको बताया है कि जो यूरिन होता है, ठीक है, और सलाइवा होता है, माउथ में जो सलाइवा होता है उसके थ्रू भी क्या होता है कि वो एग्जिट करता है बॉडी से वायरस, ठीक है, जिससे वो स्प्रेड आउट होता है। अब क्या होगा कि अगर किसी पर्सन को C M V है, ठीक है, तो जो सलाइवा जब वो किसी से टॉकिंग करता है, बातें करता है, तो क्या होता है कि जो ड्रॉपलेट्स ड्रॉपलेट होती हैं वो दूसरे की क्या होता है फेस पे जाता है। ओके, सो मैं ये नहीं कहती कि हर किसी के साथ ऐसा होता है, बट मोस्टली, ठीक है, जब आप कहीं फोकस करेंगे या अपने आसपास लोगों को देखेंगे तो जो माउथ से ना थोड़े छोटे छोटे ड्रॉपलेट्स निकलते हैं, ठीक है, या छींकते हैं, स्नीजिंग करते हैं, तब उस टाइम पे सलाइवा सलाइवा के थ्रू, ठीक है। सेक्सुअल कॉन्टैक्ट, सेक्सुअल कॉन्टैक्ट मैंने आपको बताया कि जैसे बेसिकली क्या होता है, जो यूरिन होते हैं, ठीक है, एनएस के थ्रू क्या होता है, ठीक है, एनएस के थ्रू वो एग्जिट कर रहा है यूरिन के थ्रू, तो उससे क्या होगा कि one person to another person में ट्रांसफ़र हो जाएगा, ठीक है। टीयर्स, आपकी जो आइज़ है, आपकी आंखें हैं क्या प्रोड्यूस करती हैं, टीयर्स प्रोड्यूस करती हैं, ठीक है। ब्रेस्ट मिल्क, ब्रेस्ट मिल्क के थ्रू, जैसा कि मैंने आपको एग्जांपल बताया कि कोई मदर है अपनी बेबी को फीड करा रही है तो उस टाइम पे भी C M V फैल सकता है। And mother to baby at the time of delivery, उस टाइम पे भी फैलता है, ठीक है। So C M V is a type of herpes virus. जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया वीडियो के स्टार्टिंग में कि C M V एक हर्पस वायरस का एक टाइप है, ठीक है। So all herpes virus remain in your body for for the rest of your life after infection. तो मैंने आपको पहले भी बताया फ्रेंड्स कि वीडियो के स्टार्टिंग में कि जो हर्पस वायरसेस होते हैं ये क्या होते हैं, आपकी बॉडी में रह जाते हैं, रह जाते हैं इन the sense कि आप उसकी जो ट्रीटमेंट लेते हैं, जो प्रिवेंशन जो भी है आपका, जब आप उसकी क्योरेंस करते हैं, ठीक है, उसको अपनी बॉडी से एग्जिट करने के लिए, तो उससे क्या होता है कि जो ये C M V virus है, ठीक है, C M V virus क्या है, आपकी बॉडी में रह जाता है, ठीक है। जब आप कुछ कोई एक्टिविटी करते हैं या आपकी बॉडी वीक हो जाती है, आपका इम्यून सिस्टम वीक हो जाता है, तो फिर से ये रिएक्टिव हो जाते हैं। Okay, so if your immune system become weakened in the uh, future, so these virus may have the chance to reactivate causing symptoms. तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि जैसे ही आपकी बॉडी वीक होगी, ऐसा नहीं है कि आप हमेशा फिट एंड फाइन रहेंगे, कभी ना कभी ऐसा होता है कि आप थोड़ी बहुत लापरवाही करते हैं और आपको इन्फेक्शन हो जाता है या कोई डिजीज़ हो जाती है या आपका इम्यून सिस्टम रिस्पॉन्स नहीं करता है, आपका इम्यून सिस्टम वीक हो जाता है, ठीक है। तो उस टाइम पर क्या होता है कि जिनको पहले C M V हो रखा है उनको दोबारा से वो सिम्टम्स दिखने लगते हैं, वो दोबारा से रीएक्टिवेट हो जाते हैं, ठीक है, डिजीज़ कॉज करने के लिए, इन्फेक्शन कॉज करने के लिए। सो फ्रेंड्स, अब हम पढ़ेंगे कि C M V के सिम्टम्स क्या हैं। C M V के जो सिम्टम्स होते हैं बेसिकली आपको देखने को मिलेगा, सिम्टम्स तो तभी नज़र आएगा ना जब uh, जो C M V है वो इन्फेक्शन कॉज करने लगेगा आपकी बॉडी के अंदर, तो आपको डिफरेंट डिफरेंट सिम्टम्स नज़र आएंगे। तो उन सिम्टम सिम्टम्स को हम डिस्कस कर रहे हैं। So general symptoms for primary C M V, most healthy people who get C M V don't know if if you have symptoms of primary C M V, there are mild and include. तो जो प्राइमरी सिम्टम्स होते हैं वो काफ़ी माइल्ड होते हैं। तो अभी हम प्राइमरी सिम्टम्स के बारे में डिस्कस करेंगे, उसके बाद हम फिर उसके बाद जो लेस कॉमन सिम्टम्स है उसके बारे में डिस्कस करेंगे, फिर congenital C M V के बारे में डिस्कस करेंगे। तो हम जो ये सिम्टम्स के तीन पार्ट्स में हमने तीन चार पार्ट्स में डिवाइड किया हुआ है, ठीक है। तो C M V with H I V हम ये भी सिम्टम्स में ले रहे हैं, तो चार पार्ट्स में हमने डिवाइड किया हुआ है। तो ये बहुत ईजी तरीका होता है हमें C M V को, जो जो C M V के सिम्टम्स है उसको याद रखने का, या आप उसको किस तरीके से कैटेगराइज कर सकते हैं। सो, इसमें हमारा फर्स्ट आता है enlarge lymph nodes specially in the neck. तो नेक जो हमारा लिम्फ नोड है वो क्या होता है, इनलार्ज हो जाता है, ठीक है। फीवर आता है आपको, फटीग होती है, बॉडी पेन बहुत ज़्यादा रहता है and loss of appetite and muscle ache होता है, रैशेज होते हैं एंड सोर थ्रोट होता है। तो कुछ ऐसे कॉमन सिम्टम्स भी हैं जो अदर डिजीज़ में भी आपको देखने को मिल सकते हैं।
अब जो सेकंड हमने डिवाइड कर रखा है वो है less common symptoms of primary C M V. So in rare cases C M V can also causes, तो बहुत रेयर केसेस होते हैं जिसमें C M V headache cause करता है, ट्रबल जो हमारा कंसंट्रेटिंग है, shortness of breath and dry cough, तो ये काफ़ी कॉमन है, ठीक है, लेस कॉमन है। तो ये जो सिम्टम्स है आपको बहुत ही कम देखने को मिलेंगे, ठीक है, बहुत रेयर है। Okay, symptoms of congenital C M V, तो कंजेनाइटल हमारा जो बेसिकली बेबी बॉर्न होता है, ठीक है, सो प्रीमेच्योर डिलीवरी, अगर आपका जो congenital C M V है, ठीक है, at the time of baby born, तो उसमें क्या होता है कि आपको प्रीमेच्योर डिलीवरी हो सकती है, ठीक है। एंड स्मॉल साइज और लो ब्रेन बर्थ वेट, तो जैसे कि बेबी बर्थ हो चुका है, डिलीवरी हो चुकी है, तो जो बेबी का जो साइज़ है वो स्मॉल होगा, ठीक है, जैसे नॉर्मल साइज़ होता है बेबी का जो वेट होता है, नॉर्मल वेट नहीं होगा, एबनॉर्मल वेट होगा, मतलब बहुत ही कम वेट होगा उसका, ठीक है। Because क्या है कि जो मदर के थ्रू अगर बेबी में वायरस ट्रांसफ़र हो गया है तो उस केस में ऐसा होता है जो सिम्टम्स नज़र आते हैं। ब्रेश लाइक रैशेज होंगे, येलो स्किन हो जाएगी और आइज जैसे जॉन्डिस, ठीक है, and swollen liver and spleen, small head होगा एंड हियरिंग लॉस, निमोनिया होगा एंड लीवर इन्फ्लामेशन होगी जिसमें हेपेटाइटिस के केसेस होते हैं। तो ये सारे जो सिम्टम्स हैं ये आपको देखने को मिलेंगे congenital C M V के अंदर, ठीक है। तो congenital C M V का ये केस है फ्रेंड्स। तो जब भी आप हॉस्पिटल्स में वॉक कर रहे हो या वॉक करते हैं, ठीक है, तो आपने देखा होगा कि जो बेसिकली फीमेल्स होती हैं जिनमें कुछ सिम्टम्स नज़र आते हैं तो डॉक्टर ना टेस्ट लिखते हैं C M V I G G I G M, okay. तो ये जो टेस्ट है ये सबके लिए होता है, सब सबको टेस्ट कराया जाता है ताकि पता चल जाए, ठीक है। तो कुछ और भी टेस्ट होते हैं जैसे रुबेला हो गया आपका, rubella I G G I G M हो गया, टॉर्च टेस्ट होते हैं। तो अगर इन टेस्टों के बारे में भी आपको नॉलेज लेनी है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं फ्रेंड्स, इसकी भी वीडियो बन जाएगी, ठीक है। सो हम बात कर रहे थे अभी सिम्टम्स की, तो ये हमारा थर्ड है जो हमारा congenital C M V है, जिसके अंदर आपको ये सारे देखने को मिलेंगे सिम्टम्स। सो फ्रेंड्स, अब हमारा जो है सिम्टम्स लास्ट का है वो हमारा C M V with H I V. C M V with H I V का मतलब ये है कि कोई पेशेंट है, ठीक है, सपोज कीजिए कोई पेशेंट है, उनको सी एम वी है प्लस में एच I we patient है वो, ठीक है। तो सी एम वी हमारा cytomegalovirus and H I V human immunovirus, ठीक है। So if you also have advanced H I V C M V can affect a different part of your body you could have. तो अगर आपके डिफरेंट पार्ट ऑफ बॉडी को अफेक्ट कर रहा है तो फिर क्या हो सकता है, आपका ब्लरी विजन हो सकता है, ब्लाइंडनेस हो सकती है, डायरिया हो सकता है, belly pain and trouble swelling और painful swelling because of the ulcer in your mouth और एसोफेगस, तो लोअर बैक पेन और वेट लॉस। तो जैसा कि आप मैंने आपको बताया कि जो पेशेंट है उसको एच I we भी है, सी एम वी है, तो ऑब्वियस सी बात है कि उसको जो वो इन्फेक्शन होगा और जो सिम्टम्स नज़र आएंगे, जो उसको कॉजेज़ होंगे वो और भी ज़्यादा होंगे, ठीक है। तो ब्लरी विज़न हो जाता है उस इंसान का। तो कभी भी ना जो डॉक्टर्स होते हैं, कुछ कुछ सिम्टम्स ऐसे होते हैं जो हर किसी में कॉमन है, कुछ कुछ बहुत ही रेयर हैं, ठीक है, और कुछ बिल्कुल ही अलग हैं। जैसे कि ब्लाइंडनेस विज़न, तो जैसे कि उसको बहुत धुंधला दिख रहा है, ठीक है, तो डॉक्टर एक तरह से कह सकते हैं कि वो उनका एच I we test भी करवाते हैं। अगर उनको पता है कि सी एम we positive है तो उनका एच I we करवाया जाता है, अगर एच I we positive है तो सी एम वी करवाया जाता है। ब्लाइंडनेस हो सकती है, डायरिया हो सकता है, बेली पेन होता है, तो ये सारी चीज़ें जो है, वो सिम्टम्स जो हैं वो C M V with H I V के हैं, ठीक है। अब हम बात करते हैं टेस्ट और डायग्नोसिस की। तो अभी हमने पढ़ लिए कॉजेज, सिम्टम्स पढ़ लिए फ्रेंड्स, सी एम वी के बारे में पढ़ लिया है, ठीक है। तो अब ये भी पढ़ लेते हैं कि जो टेस्ट है और उसका डायग्नोसिस है वो हम किस तरीके से करते हैं। सो टेस्ट और डायग्नोसिस के लिए क्या होता है, सो, इसके अंदर हम करते हैं blood and urine test. So test include C M V antigen, a virus culture, a P C R molecular test. तो ब्लड एंड यूरिन टेस्ट में हमारा ये टेस्ट आता है, ब्लड कल्चर आता है, ठीक है, जिसमें हम सैंपल लेते हैं बच्चों का ब्लड कल्चर करने के लिए, C M V antigen test कराते हैं, पी सी आर टेस्ट कराते हैं जो मॉलिक्यूलर टेस्ट होता है। बायोप्सी भी करते हैं friends. So your doctor take a small sample of tissue from your intestine and your oesophagus and your lungs and look at the under a microscope. तो बेसिकली बायोप्सी में तो यही होता है कि आपका जो है, जो भी ऑर्गन है उसमें से एक छोटा सा टिश्यू का सैंपल लिया जाता है जिससे माइक्रोस्कोपी की जाती है। ओके, सो आई टेस्ट भी होते हैं friends to check to inflammation in your retina. तो आपके अंदर रेटिना में कोई इन्फ्लामेशन तो नहीं है, इसके लिए आपका आई टेस्ट भी किया जाता है। इमेजिंग टेस्ट के अंदर आपका सी टी स्कैन आता है to look for changes in your lungs और ब्रेन। तो आपका जो एक नॉर्मल शेप और साइज होता है आपके ऑर्गन का, उसको चेक करने के लिए सी टी स्कैन के अंदर पता चल जाता है कि आपका जो कोई ऑर्गन है वो जैसे इरेगुलर शेप हो जाता है उसका, उसका लुक देखने के लिए क्या करते हैं, सी टी स्कैन करते हैं। तो क्या होता है फ्रेंड्स कि टेस्ट और डायग्नोसिस तो हम डॉक्टर क्या करते हैं, प्रिस्क्राइब करते हैं आपको, बट क्या होता है जो cytomegalovirus होता है ना, इसकी इन्फेक्शन की, इसके सिम्टम्स की जो पहचान होती है वो बहुत ही ईजिली तरीके से नहीं हो सकती, ठीक है। इसमें क्या होता है कि कुछ ऐसे भी टेस्ट होते हैं, कुछ ऐसे भी डिजीज़ हैं जिनमें सिम्टम्स कॉमन होते हैं, तो डॉक्टर क्या करते हैं कि कुछ एडवांस टेस्ट भी लिख देते हैं, ठीक है, जिससे उनको कुछ डाउट होते हैं वो क्लियर हो जाते हैं। ओके फ्रेंड्स, सो कुछ ऐसे भी लोग होते हैं, ठीक है, कुछ ऐसे भी पर्सन होते हैं जिनको सी एम वी नहीं है, ठीक है, सी एम वी नहीं है बट फिर भी उनको क्या है, बहुत ज़्यादा थकान रहता है, वॉमिटिंग आती है, फीवर आता है, ठीक है, तो हम ये नहीं कह सकते कि उसको भी C M V disease है या C M V virus ने इफेक्ट किया है, ठीक है। जिनका इम्यून सिस्टम वीक है, बहुत ही ज़्यादा वीक है, उनको कमज़ोरी आती है, ठीक है, तो उन लोगों को ना जैसे कि ब्रेन में प्रॉब्लम, गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल में प्रॉब्लम, तो उन लोगों को ये प्रॉब्लम बहुत ही जल्दी आती है। तो आप जानते हो, पहले भी काफ़ी सारी वीडियोस में मैंने आपको बताया है कि जो डिजीज़ है, डिजीज़ कॉज कब होता है, जब आपका इम्यून सिस्टम वीक हो, ठीक है। आपका इम्यून सिस्टम वीक होगा तो कोई भी डिजीज़ आपको ईजिली हो सकता है, कोई भी इन्फेक्शन आपको ईजिली हो सकता है, क्योंकि आप उससे लड़ नहीं सकते, ठीक है। जब भी आपका जो C M V है, अगर कोई भी डाउट होता है डॉक्टर को, आप डॉक्टर से डिस्कस करते हो कि आपको ये प्रॉब्लम आ रही है, ये प्रॉब्लम आ रही है, ये प्रॉब्लम आ रही है, आज मैं सुबह उठा तो मुझे वॉमिट हुआ एंड मुझे फटीग हो रहा है, मेरी बॉडी में पेन है, मेरे राइट साइड में पेन है, लेफ्ट साइड में पेन है, तो डॉक्टर क्या करते हैं कि जज करके आपको आपके सिम्टम्स के थ्रू आपके टेस्ट लिखते हैं, ठीक है। तभी आपको लिक्विड वाले टेस्ट लिखते हैं, ठीक है, ठीक है। तो उसमें क्या होता है कि उनको पता चलता है कि आपको सही में C M V disease या C M V virus ने आपको इफेक्ट किया है, ठीक है। सो फ्रेंड्स, ये था हमारा टेस्ट एंड डायग्नोसिस। अब हम बात करते हैं प्रीवेंशन की, जो सबसे इम्पॉर्टेंट है। C M V infection can be contagious if the infected person comes in closer or intimate contact with another person. तो जैसा कि आप जानते हैं कि जो इन्फेक्टेड पर्सन होता है, C M V infection जो पर्सन है वो कंटेजियस है। तो अगर कोई पर्सन, इन्फेक्टेड पर्सन क्लोज हो, क्लोज क्लोज आता है किसी के, किसी हेल्दी पर्सन के, तो वो क्या करता है, अगर उसका इम्यून सिस्टम वीक है तो वो क्या करेगा, वो पास आउट हो जाएगा, ठीक है, वो भी इन्फेक्टेड हो जाएगा। तो अगर वो बहुत ही क्लोजर इंटीमेट होता है उससे कॉन्टैक्ट में, या तो अनदर पर्सन उसका इम्यून सिस्टम वीक है तो वो इन्फेक्ट हो जाएगा। अगर वो उसका इम्यून सिस्टम बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, बहुत हेल्दी है वो, मतलब वो पूरी वो ओबेसिटी से बहुत ही दूर है, मतलब बहुत ही ज़्यादा हेल्दी पर्सन है, तो क्या होगा कि एक पल को कह सकते हैं उसको C M V virus नहीं हो सकता, ठीक है। So you should avoid kissing and sexual contact with an infected person. तो ये भी एक प्रिवेंशन में आप एक काम कर सकते हो, आप ये जो किसिंग है, सेक्सुअल कॉन्टैक्ट है विद एन इन्फेक्टेड पर्सन, तो आप इसको क्या कर सकते हैं कि इसको ब्रेक कर सकते हैं, अवॉइड कर सकते हैं, ठीक है। तो एक लेवल पे अगर हम ये कहें कि जो ये हमारा प्रिवेंशन है, ठीक है, ये प्रिवेंशन हम ये नहीं कह सकते कि अगर हमारे सामने वाले को C M V है तो हमें पता होगा। सपोज़ कीजिए कि मैं एक नॉर्मल पर्सन हूँ, मुझे नहीं पता कि C M V क्या होता है, ठीक है। C M V मैं नहीं जानती कि cytomegalovirus क्या होता है, कैसे फैलता है, इसको हम क्यों C M V कहते हैं, मतलब क्यों है, क्या है, मुझे नहीं मालूम है। मैं एक नॉर्मल पर्सन हूँ, बहुत ही मतलब मैंने इसके बारे में कोई स्टडी, कोई नॉलेज नहीं है मुझे, ठीक है, मैं इससे अवेयर नहीं हूँ। तो कैसे पता चलेगा, आप इसको कैसे प्रिवेंट करेंगे, ठीक है। तो आप किसी ना किसी तरीके से कॉन्टेक्ट में आ सकते हैं। So the virus may also spread among young children in day care setting. तो जो बेसिकली है जो हमारा अमंग जो यंग चिल्ड्रन डे है, केयर सेटिंग है, उसमें क्या होता है कि ये वायरस भी है काफ़ी ज़्यादा स्प्रेड आउट होता है। तो बेसिकली कह सकते हैं जो हमारा C M V है, जो मैंने C M V के अभी जो भी आपको पढ़ाया है, इसके अंदर मैंने आपको बताया है कि इससे ना इंसान ब्लाइंड भी हो सकता है, ठीक है। तो उसके लिए ना एंटीवायरल दवाइयाँ होती हैं, ठीक है, मेडिसिन्स होती हैं, एंटीवायरल मेडिसिन्स होती हैं। तो C M V retinitis के लिए जो है वो एंटीवायरल मेडिसिन्स दी जाती हैं पेशेंट को, ठीक है। तो जो एच I V AIDS से संक्रमित लोग हैं, ठीक है, तो आपको पता है कि जो एच I we के लिए जो है जो बेसिकली जो दवाइयाँ दी जाती हैं उनको, वो उनको चलाई जाती हैं दवाइयाँ, ठीक है, एच I we patient के लिए। और बात करें कि बहुत ही ज़्यादा कह सकते हैं बहुत ही सीरियस कंडीशन है किसी की, बहुत जो C M V है वो एक ऐसे लेवल पे पहुंच गया है, मतलब बिल्कुल फाइनल स्टेज पे, जिसका कुछ नहीं किया जा सकता, तो हम उसकी कोई भी क्योरेंस या प्रिवेंशन नहीं कर सकते। ये क्या है, अपने आप ही कम हो जाएगा। तो सो फ्रेंड्स इसमें है कि आपका बहुत ही कम है C M V, जैसे कि आप उसको क्योर कर सकते हो, उसको प्रिवेंट कर सकते हो, तो आप कीजिए, ठीक है। बट एक ऐसा लेवल ना आ जाए जिस पे आपको कोई इलाज मिल नहीं सकता। सो फ्रेंड्स आपको ये भी जानना ज़रूरी है कि जो मेडिसिन्स होंगी, जो मेडिसिन्स आप लेंगे, उनको जो देने का तरीका होता है वो भी डिफरेंट है, उससे भी आपको क्या हो, बहुत ही नुकसान हो सकता है, ठीक है। जैसे क्या होता है कि अगर आप आँखों के लिए जो मेडिसिन ले रहे हैं, एंटीवायरल दवाइयाँ ले रहे हैं, वो आपके ना आइज़ में इंजेक्ट किए जाते हैं। अगर वो आपकी आंखों में इंजेक्ट किए जाएंगे तो इससे आप अंधे भी हो सकते हैं, ठीक है। और जो इंजेक्ट किया जा रहा है आपकी सीधे आंखों में, तो उसका कोई साइड इफ़ेक्ट्स भी होते हैं। अगर आपको जो आप जो मेडिसिन ले रहे हो, ज़रूरी नहीं है कि वो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव होगा, आपके अदर ऑर्गन्स को इफेक्ट नहीं करेगा। तो जिस चीज़ के लिए आप दवाइयाँ ले रहे हैं ना C M V को कम करने के लिए या उसको बिल्कुल ख़त्म करने के लिए, तो आपकी बॉडी में कहीं ना कहीं उसके साइड इफ़ेक्ट्स ज़रूर देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो इसके लिए ना कुछ जो एंटीवायरल जो आपकी दवाइयाँ होंगी, आपकी गैंसिक्लोविन एंड फॉस्कॉर्नेट, काफ़ी सारी ऐसी दवाइयाँ हैं जो मेडिसिन्स हैं जो प्रिवेंशन के लिए दी जाती हैं। तो C M V इसको रोकने के लिए क्या है कि प्रिवेंशन में जो भी आप मेडिसिन्स यूज़ कर रहे हैं, ठीक है, वो किस तरीके से दिया जा रहा है वो भी आपको पता होना चाहिए और उससे क्या क्या आपको साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं। प्रिवेंशन में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, जब आप प्लान कर रहे हैं ब्लड ट्रांसफ्यूज़न की और ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन के लिए, तो जो C M V का स्टेटस है डोनर का, उसको सबसे पहले आप चेक कर लें and avoid passing C M V to a recipient who have not had C M V infection.
तो ये तो बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगर आपका मन कर रहा है कि आप रक्तदान करो, ठीक है, ब्लड ट्रांसफ्यूज़न करो और ऑर्गन ट्रांसप्लांट करो, तो सबसे पहले आप देख लें कि जो आपका डोनर है वो C M V से इन्फेक्टेड तो नहीं है। अगर उसको C M V है तो आप उससे ना ब्लड ट्रांसफ्यूज़न ले सकते हैं और ना ही ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन, ठीक है। इससे क्या होगा कि वो वायरस आपको भी इफेक्ट कर देगा, ठीक है फ्रेंड्स। सो आज की इस वीडियो में हमारा जो C M V है वो यहीं पे फिनिश होता है। C M V cytomegalovirus जो है बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है फ्रेंड्स। अगर इसके रिगार्डिंग कोई क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। अगर और भी आपका कोई टॉपिक है आपके डिप्लोमा से रिलेटेड, बी एस सी से रिलेटेड, एम एस सी से रिलेटेड, तो आप कमेंट बॉक्स में टॉपिक्स लिख सकते हैं, टॉपिक्स के नाम लिख सकते हैं। कोई डाउट है तो वो भी क्लियर कर सकते हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.